Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज शुरू करते हैं एक्सरसाइज 7.1 से question number three. Find the smallest number by which each of the following numbers must be divided to obtain a perfect cube. वो छोटे से छोटा नंबर बताइए जिससे इन नंबरों को हम डिवाइड करके एक परफेक्ट क्यूब बना सके। यानी कि जो नंबर दे रखे हैं ना, ये परफेक्ट क्यूब नहीं है, किससे डिवाइड कर दें ताकि ये परफेक्ट क्यूब बन जाए। चलिए शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट पार्ट है 81। अब ये नंबर पता करने के लिए कि इसको किससे डिवाइड करें, हमें इसके निकालने पड़ेंगे प्राइम फैक्टर्स। तो 81 का पहले प्राइम फैक्टर निकालते हैं। तो 2 से तो ये डिवाइड होगा नहीं, ये होगा 3 से डिवाइड। 3 का रूल ये होता है कि डिजिट्स का सम 3 के टेबल में आना चाहिए। 8 और 1 9 हो गया, ये 3 से डिवाइड हो जाता है। इसे 3 से डिवाइड करेंगे तो 27 आ गया। ये 3 से डिवाइड होकर 9 आ गया, ये 3 से डिवाइड हो जाता है 3 आ गया, ये 3 से डिवाइड हो गया 1 आ गया। अब हम 81 को लिखेंगे, 81 is equal to 3 का क्यूब। देखिए 3 का तो पेयर बन गया इसमें, 3 के 3 बन गए ना, तो इसे लिखेंगे 3 का क्यूब। मल्टीप्लाई में ये जो 3 है ये अलग रह गया, ये अलग है। अब ये जो अलग चीज़ है ना, क्यूब से अलग जो चीज़ है वही इसको खराब कर रही है। यानी अगर इस 3 को हम हटा देंगे ना, तो जो नंबर अब बनेगा, अब जो 3 का क्यूब होगा वो परफेक्ट क्यूब होगा। तो जो चीज़ इसमें क्यूब से अलग जो चीज़ आ रही है उसे ही हमें हटाना है, और हटाने का मतलब है कि उससे डिवाइड कर देना है। तो हमें अपना आंसर मिल गया। तो बस यही इसका आंसर है। Therefore 81 must be divided by 3 to obtain a perfect cube. Second part देखते हैं, 128। तो 128 के पहले निकालेंगे प्राइम फैक्टर्स। 128 2 से डिवाइड हो जाएगा ये, क्योंकि पीछे 8 है। 2 से वो नंबर डिवाइड हो जाते हैं जिनके पीछे 0 2 4 6 8 होते हैं, वो 2 से डिवाइड पूरी तरह से हो जाते हैं। 2 से डिवाइड करके ये 64 आ गया, ये 2 से डिवाइड हो जाएगा 32 आ गया, ये भी 2 से हो जाएगा 16 आ गया, ये भी 2 से हो जाएगा 8 आ गया, ये भी 2 से हो जाएगा 4 आ गया, ये 2 से डिवाइड होकर 2 आ गया, ये 2 से डिवाइड होकर 1 आ गया। तो 128 को हम लिखेंगे is equal to, अब यहाँ क्यूब देखते हैं किस किस का बन गया। देखिए इसका 2 का क्यूब बन गया, यहाँ पे ये तीन 2 हैं इनका बन गया, तो 2 का क्यूब और फिर अगेन 2 का क्यूब, और ये जो एक 2 है ये इसके अंदर एक्स्ट्रा है, तो ये जो एक्स्ट्रा है ना यही इस 128 को परफेक्ट क्यूब नहीं बनने दे रहा है। तो इस 2 को ही हम हटा देंगे। हटाने का मतलब है कि इसी से डिवाइड कर देंगे अपने नंबर को 128 को, तो मिल गया आंसर। तो लिखेंगे therefore 128 must be divided by टू। आगे वही पूरी लैंग्वेज है, to obtain a perfect cube. चलिए थर्ड पार्ट देखते हैं 135, इसके पीएफ निकालते हैं 135 के। तो ये टू से तो होगा नहीं, और थ्री से चेक करें फाइव सिक्स सेवन एट और नाइन, तो नाइन आ गया ना डिजिट्स का सम, तो ये थ्री से डिवाइड हो जाएगा। जब इसे थ्री से डिवाइड करेंगे तो ये आएगा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव फिर थ्री से डिवाइड हो जाता है तो फिफ्टीन आ गया, फिफ्टीन थ्री से डिवाइड हो जाता है तो फाइव आ गया, फाइव फाइव से ही डिवाइड होता है और ये वन आ गया। तो वन हंड्रेड थर्टी फाइव के प्राइम फैक्टर्स बनते हैं, यहाँ पे थ्री का पूरा क्यूब बन गया, तो ये लिख दिया हमने थ्री का क्यूब, और ये जो फाइव है ये एक एक्स्ट्रा है। अब ये जो एक्स्ट्रा चीज़ आ रही है ना क्यूब से अलग, यही सवाल को परफेक्ट क्यूब नहीं बनने दे रही है, तो इसी से डिवाइड कर देंगे तो ये हट जाएगा फाइव, तो फिर जो आंसर आएगा वो परफेक्ट क्यूब होगा। तो therefore 135 must be divided by 5 to obtain a perfect cube. चलिए इसका थर्ड पार्ट हो गया, फोर्थ पार्ट करते हैं। फोर्थ पार्ट है 192। 192 के पीएफ निकालते हैं। 192 के पीछे 2 है तो 2 से ये डिवाइड हो जाएगा पूरी तरह से, आएगा 96। इसके पीछे 6 है, ये भी 2 से डिवाइड हो जाएगा 48। पीछे 8 है तो 2 से डिवाइड हो जाएगा 24। पीछे 4 है तो 2 से डिवाइड हो जाएगा 12। 12 2 से डिवाइड होकर 6, 6 2 से डिवाइड होकर 3, 3 3 से डिवाइड होता है 1। इतने सिंपल से इसके प्राइम फैक्टर्स निकले हैं। अब ज़रा लिखते हैं 192 को। देखिए 2 इसमें ऊपर 3 बार है तो ये 2 का क्यूब बन गया, यहाँ पे फिर से 2 का क्यूब बन गया, नीचे फिर से दो तीन बार है तो लिखेंगे 2 का क्यूब, ये 2 का क्यूब बन गया, फिर से मल्टीप्लाई 2 का क्यूब बन गया, और ये जो 3 एक है ये अलग से है, ये एक्स्ट्रा है, तो क्यूब तो इनके तो बन गई, ये एक्स्ट्रा है, जो एक्स्ट्रा है वो इस सवाल को परफेक्ट क्यूब नहीं बनने दे रहा, तो इसी से डिवाइड कर देंगे तो जो आएगा वो परफेक्ट क्यूब होगा। Therefore 192 must be divided by 3। आगे वही लैंग्वेज है, to obtain a perfect cube. चलिए लास्ट पार्ट है 704। 704 के पीएफ निकालते हैं, पीछे 4 है तो 2 से डिवाइड हो जाएगा, ये आएगा 352। ये भी 2 से डिवाइड हो जाएगा 176, ये 2 से डिवाइड हो जाएगा 88, ये टू से डिवाइड हो जाएगा फोर्टी फोर, ये टू से डिवाइड हो जाएगा ट्वेंटी टू, ये टू से डिवाइड हो जाएगा इलेवन। इलेवन प्राइम नंबर है, इलेवन से ही डिवाइड होता है। ये इसके प्राइम फैक्टर्स आए। तो सेवन हंड्रेड फोर को हम लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पे टू का क्यूब पूरा हो गया एक दो तीन, यहाँ पे टू का क्यूब पूरा हो गया एक दो तीन, और ये इलेवन एक्स्ट्रा। तो इसे लिखेंगे टू का क्यूब, फिर से इंटू टू का क्यूब, और ये मल्टीप्लाई में इलेवन। तो ये जो इलेवन है ये इसके अंदर एक्स्ट्रा है जो क्यूब से अलग है। ये एक्स्ट्रा ही इसको परफेक्ट क्यूब नहीं बनने दे रहा। अगर इस इलेवन से सेवन हंड्रेड फोर को डिवाइड कर देंगे तो जो आएगा वो परफेक्ट क्यूब होगा। तो therefore seven hundred four must be divided by eleven to obtain a perfect cube. तो इतना आसान होता है ये। जो चीज़ एक्स्ट्रा होती है ना, जो भी हमें एक्स्ट्रा दिखाई दे रही है क्यूब से अलग, बस उसी से डिवाइड कर देते हैं, हमारा आंसर आ जाता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।